आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Devine Music में। आज मैं आपको बताऊंगी khatu shyam baba ko harey ka Sahara क्यों कहा जाता है और khatu shyam baba ki pooja अर्चना कैसे करनी चाहिए, khatu shyam baba कैसे आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। आप सब ध्यान से सुनिएगा। खाटू श्याम को harey ka Sahara कहा जाता है क्योंकि वे अपने भक्तों की हर मनोकामना पूरी करते हैं और उनकी सभी समस्याओं को दूर करते हैं। उन्हें भक्तों के दुख संकट दूर करने की शक्ति प्राप्त है, इसलिए उन्हें harey ka Sahara कहा जाता है। अब मैं आपको बताऊंगी khatu shyam baba ki pooja करनी कैसे चाहिए। khatu shyam baba की पूजा करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। शुद्धता, पूजा करने से पहले हमेशा अपने आप को नहा धोकर साफ वस्त्र पहने। स्थान, पूजा स्थल को शुद्ध और साफ सुथरा रखें। यदि आप मंदिर में पूजा कर रहे हैं तो वह शुद्ध और साफ होना चाहिए। उपचार, पूजा करते समय shyam baba की मूर्ति, धूप, दीप, फल और फूल आदि उपचारों के लिए इस्तेमाल किए जाने चाहिए। मंत्र जाप, shyam baba के मंत्रों का जाप करते समय ध्यान रखें। अधिकतम लाभ के लिए उनके मंत्रों का नियमित रूप से जाप करें। प्रसाद, पूजा के बाद फल, प्रसाद या भोजन आदि द्वारा भगवान का प्रसाद बांटना चाहिए। khatu shyam baba का मंत्र है जय श्री श्याम। यह मंत्र खाटू श्याम जी के भक्तों द्वारा उनकी पूजा और आराधना के दौरान बोला जाता है। इस मंत्र का उच्चारण करने से भक्तों का मन शांत होता है और उन्हें खाटू श्याम जी के आशीर्वाद मिलता है। आप shyam baba को कैसे प्रसन्न कर सकते हैं? खाटू श्याम जी के मंदिर में दर्शन करें। shyam baba के मंदिर खाटू में है। आप खाटू श्याम जी के मंदिर में जाकर उन्हें दर्शन कर सकते हैं। खाटू श्याम जी की पूजा करें। shyam baba को प्रसन्न करने के लिए आप उनकी पूजा कर सकते हैं। आप घर में खाटू श्याम जी की मूर्ति को सजाकर उनकी पूजा कर सकते हैं। shyam baba के भजन गाएं। shyam baba के भजनों को गाकर उन्हें प्रसन्न किया जा सकता है। अन्य उपाय, shyam baba को प्रसन्न करने के लिए आप उनके नाम का जाप कर सकते हैं, उनकी चादर चढ़ा सकते हैं, दान दे सकते हैं या किसी गरीब को खाने पीने का प्रबंध कर सकते हैं। याद रखें, shyam baba एक दयालु और संवेदनशील देवता हैं। उन्हें विश्वास के साथ ध्यान किया जाए तो वह सदैव आपके साथ रहेंगे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे, आपकी सभी परेशानियां दूर करेंगे। बोलो shyam baba की जय। अब मैं आपको बताऊंगी khatu shyam baba का व्रत कैसे किया जाता है। खाटू श्याम जी का व्रत भक्तों के बीच बहुत लोकप्रिय है। यह व्रत भक्तों के श्रद्धा और भक्ति का प्रदर्शन करता है। व्रत का शुभारंभ, व्रत शुरू करने से पहले भक्त को सातवें दिन से व्रत की तैयारी करनी चाहिए। व्रत का शुभारंभ करते समय भक्त को शुद्ध और सात्विक भोजन करना चाहिए। पूजा और आराधना, भक्त को खाटू श्याम जी की मूर्ति के सामने बैठकर पूजन करना चाहिए। इसमें दीपक, फूल, धूप, अक्षत, नैवेद्य, पुष्पांजलि और आरती शामिल है। व्रत का पालन, व्रत के दिन भक्त को व्रत का पूरा पालन करना चाहिए। व्रत में अनाज, दूध, दही, घी, शक्कर, ताज़ा फल और सब्जियां खाने की अनुमति होती है। भक्त को अन्य तीव्र या विषाद करने वाले कार्यों से दूर रहना चाहिए। धर्म के कार्य, व्रत के दिन भक्त को धर्म के कार्यों में भी अधिक समय देना चाहिए। उन्हें जप प्रार्थना करनी चाहिए।
shyam baba के दिन को शुक्रवार का दिन माना जाता है। shyam baba भारत के राजस्थान राज्य में स्थित सिंगस्तान गांव में स्थित है। वहां के लोग शुक्रवार को भगवान shyam baba की पूजा और भक्ति करते हैं। अब मैं आपको shyam baba की प्रार्थना बताऊंगी जो आपको shyam baba से करनी चाहिए। shyam baba की प्रार्थना है, ओम श्री श्याम देवाय नमः। shyam baba, तुम मेरे सबसे प्रिय और भगवान हो। मुझे आशीर्वाद दो कि मैं सदैव तुम्हारे चरणों में रहूं और तुम्हारी सेवा में लगा रहूं। मेरी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएं और मेरा जीवन सफलता और समृद्धि से भर जाए। मुझे शांति, स्वस्थता, उत्तम समस्या समाधान और संतुष्टि दो। मुझे तुम्हारे चरणों में हमेशा सुख शांति का अनुभव हो। shyam baba, तुम मेरे सब कुछ हो। मेरा संबंध, मेरा सहारा, मेरा आश्रय हो। तुम मुझे सदैव संबोधित करो और मेरे सभी पापों को धो डालो। shyam baba, मैं तुम्हारे चरणों में धन्यवाद अर्पित करता हूँ कि तुम मेरे जीवन में हो, मुझे आशीर्वाद देते हो और मेरी मदद करते हो। तुम मेरे जीवन में सबसे महत्वपूर्ण हो और मैं तुम्हारा सदैव आभारी रहूंगा। shyam baba, मुझे आशीर्वाद दो कि मैं आगे भी तुम्हारी सेवा में लगा रहूंगा। बोलो shyam baba की जय। मैं आपको बताऊंगी khatu shyam baba को किस चीज़ का भोग लगाना चाहिए। khatu shyam baba को भोग में पसंद आती हैं ये सब चीज़ें: दूध, मक्खन, पनीर और घी का प्रसाद, मिठाई, लड्डू, बर्फी और जलेबी आदि मिठाई के प्रकार, फल जैसे कि नारियल, अंगूर, अमरूद, आम, केला आदि, पूरी, कचौरी, आलू पराठा आदि, दाल बाती, चूरमा, सब्जी, खिचड़ी आदि भोजन, पूड़ी, कचौड़ी, झींगा आदि नमकीन, मखाने, मूंगफली आदि सूखे मेवे। अब मैं आपको बताऊंगी khatu shyam baba की पूजा कैसे करनी चाहिए। पूजा करने के लिए एक साफ और सुथरा स्थान चुनें। पूजा के लिए खाटू श्याम जी की मूर्ति पर पान, श्रृंगार सामग्री, अगरबत्ती, दीपक, धूप, कलश, पंचामृत, फल आदि वस्तुएं एकत्र करें। पूजा की शुरुआत करने से पहले अपने हाथों को धो लें और शुद्ध मन से पूजा करें। पूजा की शुरुआत के लिए पान का बीज चबाकर खाटू श्याम जी का नाम लें। मूर्ति की सफाई करें, उसे पान से सजाएं। मूर्ति के आसन को फूलों से सजाएं, उसके पास दीपक जलाएं, अगरबत्ती और धूप जलाएं, पंचामृत को मूर्ति पर चढ़ाएं और प्रसाद के रूप में पान, फल आदि को चढ़ाएं। भजन या आरती गाएं और खाटू श्याम जी कृपा का आभास करें। पूजा के अंत में प्रसाद बांटें और खाते हुए भगवान श्याम की कृपा का आभास करें। यदि आप खाटू श्याम जी की नियमित पूजा करते हैं तो बेहद ही फलदायी साबित होती है। बोलो khatu shyam baba की जय। ऐसी अच्छी अच्छी जानकारी के लिए मेरे यूट्यूब चैनल Devine Music को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।